So hello everyone, welcome to my channel Study With Bishu. तो कैसे हैं आप लोग? तो ये केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन का एक्सरसाइज सॉल्यूशन है, यानी कि इस lecture में हम लोग क्या करने वाले हैं, एनसीईआरटी का इंटेक्स्ट क्वेश्चन और एक्सरसाइज सॉल्यूशन करने वाले हैं। तो इंटेक्स्ट क्वेश्चन ये वो होता है, ऐसे तो सब लोग जानते हैं लेकिन तब भी आप लोग एक बार जान जाओ। तो कोई भी एनसीईआरटी के बुक में आप देखते होंगे एक टॉपिक के बाद दो तीन उससे रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं, तो इसी को हम लोग इंटेक्स्ट क्वेश्चन कहते हैं। तो जिन लोगों ने पहले का मेरा इस चैप्टर का पूरा lecture यानी कि जिसमें मैंने इसको डिटेल में पढ़ाया हुआ है तो वो नहीं देखा है तो उसको पहले देख लें, देन उसका क्वेश्चन आंसर पढ़ने हैं। मैंने मैं एक बार और आपको बता दूं, मैं वहां पे एनसीईआरटी के हर एक लाइन, हर एक स्टेटमेंट और साथ ही एक्टिविटी और एक्सपेरिमेंट टोटल को मैंने एक एक लाइन को समझाया हुआ है। तो वो lecture देख लें, देन इस lecture पे आए, तब उनको ये lecture अच्छे से समझ में आया होगा। तो ये मैं जो भी नोट आज ये क्वेश्चन आंसर करा रहा हूँ, अगर आपको ये पीडीएफ के फॉर्म में चाहिए तो मुझे आप Instagram पे एक मैसेज ड्रॉप कर देना, मैं वहाँ आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। तो मेरा Instagram आईडी है Study With Bishu. तो चलिए इसी के साथ अपना हम लोग lecture आज का शुरू करते हैं, ठीक है। तो what we learn in today class, आज के क्लास में हम लोग क्या पढ़ेंगे। तो आज हम लोग एनसीईआरटी का इंटेक्स्ट एंड एक्सरसाइज क्वेश्चन जो होते हैं उसका सॉल्यूशन करेंगे एक्सप्लेनेशन के साथ। तो चलिए, तो इंटेक्स्ट क्वेश्चन में पेज नंबर सिक्स पे कुछ क्वेश्चंस है। पहले मैं ये बता दूं कि मैं ये लाइन बाय लाइन आंसर नहीं पढ़ूंगा, जहां मुझे नीड होगी वहां मैं पढ़ूंगा। और देन आपको क्या करना है कि आपको अप, कोशिश करना है अपने वर्ड में लिखने का। जिनको प्रॉब्लम हो रहा है वो अभी ये पीडीएफ ले ले, पढ़ ले, लेकिन एग्जाम में वो अपने लैंग्वेज में लिखेंगे, उनके लिए वो वेल एंड गुड होगा। तो ठीक है, तो चलिए इसी के साथ पेज नंबर सिक्स पे है उसको हम लोग शुरू करते हैं। तो why magnesium ribbon be cleaned before it burn in air. तो मैग्नीशियम रिबन को हम लोग सैंड पेपर से क्लीन करते हैं, रब करते हैं उसको। क्यों आखिर रब करते हैं उसको? जल बर्न करने से पहले, उसको जलाने से पहले क्यों रब करते हैं? जैसा कि हम लोग जानते हैं जो Mg है, जो मैग्नीशियम है, जो बाहर के एटमॉस्फेयर में जो ऑक्सीजन होते हैं उसे ये रिएक्ट करके क्या बना लेता है, MgO यानी कि मैग्नीशियम ऑक्साइड। एक ऑक्साइड का अपने ऊपर वो लेयर बना लेता है। अब उसको हम लोग बर्न करते हैं तो वो जल्दी से बर्न नहीं होता है, बहुत प्रॉब्लम करता है। तो इसीलिए उसको हम लोग सैंड पेपर से रब करते हैं, जिसके वजह से उसके ऊपर का जो ऑक्साइड का लेयर है वो हट जाता है और देन उसको हम लोग बर्न करते हैं तो वो आसानी से जल जाता है। ठीक, अब क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसमें क्या कर रहा है, write the balance balance equation of the following chemical reaction. ये जो केमिकल रिएक्शन दिया हुआ है ये वर्ड या सेंटेंस के फॉर्म में है, वर्ड फॉर्म में है। इसका हम लोग पहला हम लोग को इसका तो एक इक्वेशन लिखना है और देन साथ में उस इक्वेशन को बैलेंस भी करना है। जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, चाहे कोई भी चैप्टर का क्वेश्चन हो, आप एग्जाम पेपर में या फिर अपने आज के अपने नोट्स में जब भी आप लिखोगे कोई भी रिएक्शन, उसको आप लोग बैलेंस फॉर्म में ही लिखोगे। आज आप लोग प्रैक्टिस कर लोगे, आपके लिए ये चीज़ एकदम आसान हो जाएगा, सेकेंडों में आप लोग इसको बैलेंस करके लिख देंगे। तो चलिए हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो hydrogen plus chlorine हाइड्रोजन क्लोराइड, यानी जब हाइड्रोजन जो है क्लोरीन से रिएक्ट करता है तो हाइड्रोजन क्लोराइड बनाता है। तो H2 react with Cl2 then क्या फॉर्म होता है, HCl, ठीक। तो यहाँ पे मैंने 2 लगा दिया क्योंकि मैंने ये पहले से ही बैलेंस कर दिया है, तो इसका यहाँ 2 नहीं होता है। तो हम लोग को बैलेंस करने के लिए क्या करना होगा, तो हाइड्रोजन दो, 2 है और क्लोरीन भी 2 है, ठीक है। तो यहाँ पे हाइड्रोजन भी 1 है और क्लोरीन भी 2 है, तो आगे 2 लगा देंगे तो नॉर्मली बैलेंस हो जाएगा, ठीक है। और ये 2 नंबर क्वेश्चन अपने से करना, कुछ कुछ क्वेश्चन मैं आपको भी अपने से करने के लिए बोल रहा हूँ, एकदम ऑनेस्टी के साथ करना, ये सॉल्यूशन मत देखना। क्यों आपको, आपको सीखने आए हो यहाँ यूट्यूब पे, आप मुझसे पढ़ रहे हो, सीख रहे हो, क्यों चीट करना, आखिर क्यों अपने आप को धोखा क्यों देना, अपने से प्रैक्टिस करो, अपने से लिखो। और मैं ये लास्ट क्वेश्चन जो है इसको मैं करा देता हूँ। तो सोडियम जो है उसको वाटर से रिएक्ट कराया जा रहा है, क्या फॉर्म हो रहा है, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन, इसका इक्वेशन लिखना है। तो Na then H2O, देखो ये सोडियम है, वाटर से रिएक्ट किया, आपको अभी ये बैलेंस मैंने ऑलरेडी कर दिया है। तो पहले तो आप लोग लिखोगे Na then plus क्या लिखा हुआ है H2O यानी वाटर। अब ये रिएक्ट करके क्या बनाता है, रिएक्ट करने के बाद क्या बनाएगा, NaOH, NaOH, ठीक है, और क्या H2, ठीक। अब इसको हम लोग बैलेंस करेंगे, ठीक। तो इधर देखो H दो है और इधर 2 है, तो यानी ऑलरेडी ये बैलेंस है, ठीक है। देन उधर क्या है, Na इधर 1 है तो इधर 1, ठीक है। तो इसी तरह हम लोग अपने से इसको बैलेंस कर लेंगे, तो ठीक है। तो आई होप आप ये अपने से भी बैलेंस कर सकते हो, क्योंकि मैंने पिछले lecture में जब मैंने इसका क्लास लिया हुआ है तो उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन को कराया हुआ है और ट्रिक भी बताया हुआ है कैसे बैलेंस करते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे का क्वेश्चन देखते हैं। तो write the balance chemical equation with state symbols for the following reaction. हम लोग को केमिकल इक्वेशन लिखना ही है, उसके साथ साथ उसका फिजिकल स्टेट भी लिखना है, ठीक है। तो आप जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, मैं जितना भी ये मतलब ये चैप्टर ही मतलब कि आपका बेसिक्स मजबूत करने के लिए, यानी इस चैप्टर से अगर आपका क्वेश्चन भी आएगा ना तो देखना बैलेंस करने के लिए या तो क्वेश्चन आएगा या फिर ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन को पहचानने के लिए आएगा। एकदम कन्फर्म है, केमिकल इक्वेशन दे देगा, बोलेगा बैलेंस करो, या फिर वर्ड फॉर्म दे देगा, बोलेगा इसका केमिकल इक्वेशन लिखो, गारंटीड। आप देखो आगे आगे सिर्फ इसी पे क्वेश्चन है। आप लोग बोलते हो एनसीईआरटी के क्वेश्चन को इग्नोर करते हो और 10 साल का क्वेश्चन बना के जाते हो एग्जाम में, बहुत बड़ा गलतफहमी में हो आप। एनसीईआरटी बहुत है, एनसीईआरटी का अगर एक्सरसाइज सॉल्यूशन आप कर ले रहे हो, कोई जरूरत नहीं है आपको, कोई नीड नहीं है कि 10 साल का क्वेश्चन बनाओ आप। पहले एनसीईआरटी का तो एक्सरसाइज कर लो, उसको तो कंप्लीट कर लो, उसमें इतना सारा क्वेश्चन भरा पड़ा है जिससे आपका माइंड बहुत ज़्यादा खुल जाएगा। क्वेश्चन जितना लगाओगे उतना आपका प्रैक्टिस होगा। एनसीईआरटी कर लो, देन आप सब टेंथ ईयर बैक ईयर क्वेश्चन पे जाओ। तो चलो इसी के साथ हम लोग अपना आगे का 3 क्वेश्चन देखते हैं। तो इसमें देखना क्वेश्चन को कैसे पकड़ते हैं वो सीखो पहले। Solution of barium chloride and sodium sulphate in water, यहाँ पे अच्छे से देखो, सॉल्यूशन है एक बेरियम क्लोराइड और सोडियम सल्फेट का वाटर में, यानी ये दोनों वाटर के अंदर हैं, यानी एक्वस हैं, यानी बेरियम क्लोराइड यानी BaCl2 और क्या है सोडियम सल्फेट, ये दोनों सॉल्यूशन के अंदर है यानी एक्वस कंडीशन में है, यानी इसका फिजिकल स्टेट क्या हो गया एक्वस। और देन ये गिव क्या करते हैं इनसॉल्यूबल बैरियम सल्फेट, ये इनसॉल्यूबल यानी सॉल्यूबल नहीं है, यानी सॉलिड स्टेट में, स्टेट में है, बैरियम सल्फेट देते हैं यानी बी ए एस ओ फोर देते हैं जो कि सॉलिड है, और साथ में solution of sodium chloride, solution, solution यानी सोडियम क्लोराइड का सॉल्यूशन देते हैं, यानी सॉल्यूशन होगा एन ए सी एल का, तो ये भी एक्वस होगा। तो आई होप आपको यहाँ पे समझ में आया होगा कैसे क्वेश्चन पकड़ते हैं। तो चलिए इसी के साथ हम लोग अपना आगे का lecture देखते हैं। देन दूसरा क्वेश्चन क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन। देखो sodium hydroxide solution, solution react with hydrochloric acid solution in water, ये दोनों सॉल्यूशन है और वाटर में है, और रिएक्ट करने के बाद क्या बनाते हैं sodium chloride solution and water. Sodium chloride solution क्या बनाते हैं, सोडियम क्लोराइड का सॉल्यूशन और वाटर बनाते हैं। तो देखो ये एक्वस हो जाएगा NaOH यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड, और देन HCl भी एक्वस हो जाएगा क्योंकि ये दोनों सॉल्यूशन में है, वाटर में है, और देन ये क्या फॉर्म करते हैं सोडियम क्लोराइड का सॉल्यूशन यानी एक्वस NaCl और देन वाटर, वाटर क्या होता है लिक्विड होता है। तो आई होप आपको ये अच्छे से फिजिकल स्ट्रेंथ कैसे क्वेश्चन हम लोग पकड़ते हैं, कैसे समझते हैं कि क्वेश्चन में किस फॉर्म में है, तो क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है, देन उसके फिजिकल स्टेट को लिखना है। तो आई होप इतना जितना अच्छे से मैंने समझाया है आपके लिए तो बहुत होगा। तो चलिए हम लोग इसी के साथ अपना आगे चलते हैं। तो अब पेज नंबर 10 पे कुछ क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग देखते हैं। तो ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और very very reasoning type questions आप लोग कह सकते हैं। जब तक आपका चैप्टर पे पूरे ग्रिप नहीं होगा आपसे ये क्वेश्चन नहीं बनने वाला है। जो लोग NCERT लाइन बाय लाइन नहीं पढ़े होंगे, गारंटी है कि एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो वो नहीं बनने वाला है। तो चलिए ये क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं कि आखिर इस क्वेश्चन में है क्या। तो ए सॉल्यूशन ऑफ सब्सटेंस एक, एक सब्सटेंस का सॉल्यूशन है एक्स, जिसको हम लोग यूज करते हैं व्हाइट वॉशिंग में। कोई एक ऐसा सब्सटेंस का सॉल्यूशन है जिसको हम लोग यूज करते हैं व्हाइट वॉशिंग में। जैसा कि आप लोग रिलेट कर पा रहे होंगे, डिकम्पोजिशन रिएक्शन में हम लोगों ने पढ़ा हुआ था एक रिएक्शन, याद करो अच्छे से, CaO कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, इसको हम लोगों ने पढ़ा हुआ था CaOH का होल ट्वाइस, आपको अच्छे से याद होगा कैसे फॉर्म होता है जब कैल्शियम ऑक्साइड और वाटर, तो यानी यहाँ पर देखो a solution of substance X is used for white washing. तो व्हाइट वॉशिंग के लिए हम लोग क्या क्या यूज करते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड। तो उसका केमिकल फार्मूला क्या होता है, तो CaO। तो पहले तो उसका नाम लिख दो कैल्शियम ऑक्साइड, एक्स क्या है कैल्शियम ऑक्साइड है, और इसका केमिकल फार्मूला क्या होता है CaO, यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है। और देन सेकेंड क्वेश्चन क्या कर रहा है, write the reaction of substance X named in one above with water. जो ये केमिकल रिएक्शन हम लोग को लिखना है एक्स का जो वन में है और उसका रिएक्शन वाटर से कराना है। तो सी ए ओ तो वन हो गया, एक्स हो गया, और उसका क्या चीज़ से रिएक्शन बोल रहा है, वाटर से। तो वाटर से रिएक्ट करते हैं तो क्या फॉर्म करता है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड फॉर्म करता है। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। इसको हम लोग स्लैक लाइम भी बोलते हैं। Question number two, Why is the amount of gas collected in one test tube in activity 1.7 double of the amount collected in other? Name this gas. तो ये क्वेश्चन इलेक्ट्रोलाइसिस का है। उसमें हम लोगों ने देखा था वाटर का जब इलेक्ट्रोलाइसिस होता है तो उसमें दो इलेक्ट्रोड होते हैं, एक इलेक्ट्रोड पे हाइड्रोजन फॉर्म होता है और एक इलेक्ट्रोड पे ऑक्सीजन फॉर्म होता है। तो इसमें हम लोग अच्छे से जानते हैं कि हाइड्रोजन जो है डबल अमाउंट में फॉर्म होता है ऑक्सीजन के, आखिर क्यों? तो वाटर के केमिकल फार्मूला को देखेंगे तो एच टू ओ होता है, ठीक। तो इस वाटर के केमिकल फार्मूला में टू पार्ट जो है वो हाइड्रोजन है और ओनली वन पार्ट ऑक्सीजन है। तो यही एक रीजन है जिसके वजह से हाइड्रोजन डबल अमाउंट में फॉर्म होता है ऑक्सीजन के कंपैरिजन में। तो सो इसको एक बार लाइन बाय लाइन देख लेते हैं। Water contains two parts of hydrogen and one part of oxygen. जो वाटर है वो दो पार्ट ऑफ हाइड्रोजन और एक पार्ट ऑफ ऑक्सीजन कंटेन करता है। Therefore, during the electrolysis of water, amount of hydrogen gas is one test tube is double than the another gas oxygen produced and collected in other test tube. इसी कारण के वजह से जो एक टेस्ट ट्यूब है जिसमें हाइड्रोजन गैस फॉर्म होता है वो डबल होता है दूसरे टेस्ट ट्यूब जिसमें ऑक्सीजन फॉर्म होता है उसके। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। तो चलिए हम लोग अब पेज नंबर कुछ थर्टीन पे कुछ इंटेक्स्ट क्वेश्चन है उनको हम लोग देखते हैं। Why does the color of copper sulfate solution changes when iron nail is dipped in it? तो ये हम लोगों ने देखा हुआ था डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। कॉपर सल्फेट क्या होता है, सी यू एस ओ फोर, ठीक। इसका कलर क्या होता है, ब्लू कलर का। जब इसमें हम लोग एफी डालते हैं यानी आयरन का नेल डालते हैं तो ये एफी जो है कॉपर को डिस्प्लेस कर देता है। क्यों डिस्प्लेस करता है? क्योंकि जो एफी है कॉपर के मुकाबले ज़्यादा रिएक्टिव होता है। तो हम लोगों ने रिएक्टिविटी सीरीज भी पढ़ा हुआ था, तो जिन लोगों ने वो lecture नहीं देखा है वो lecture देखे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पूरा कंप्लीट lecture देखें। एनसीईआरटी का हर एक एक्सरसाइज, हर एक एक्टिविटी को लाइन बाय लाइन एक्सपेरिमेंट को मैंने पढ़ाया, तब इस क्वेश्चन पे आए, उनको गारंटी मैं बोल रहा हूँ कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं लगेगा जो पहले से उन लोगों ने नहीं पढ़ा है, सब सॉल्व हो जाएगा, ठीक। तो चलिए देखते हैं। तो एफी रिएक्ट करके एफी जो है डिस्प्लेस कर देता है सीयू को, तो फाइनली क्या बनता है, एफ ई एस ओ फोर और सीयू बनता है, ठीक। और जो ये एफ ई एस ओ फोर है जो ब्लू कलर है वो धीरे धीरे फेड होने लगता है और हल्का सा आप उनको ऐसा कलर कर सकते हो, हल्का ब्राउनिश कलर में वो आने लगता है, तो ठीक। तो इसी के कारण क्योंकि एफी जो है कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन से कॉपर को डिस्प्लेस करके अपना एफ ई एस ओ फोर बना लेता है, यानी फेरस सल्फेट बना लेता है, ठीक है। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। तो यहाँ पर क्या करना है कि एक डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का है एग्जाम्पल देना है, और वो ऐसा एग्जाम्पल देना है जो एक्टिविटी वन पॉइंट टेन में नहीं हो। तो इसका बहुत सारा एग्जाम्पल है तो आप लिख सकते हो। तो मैंने ये एक लिख दिया, आप पढ़ लेना, ठीक। अब ये क्वेश्चन है, ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट, जैसा कि मैंने ये क्वेश्चन आप लोग को दिखाया हुआ था, एक्स, एक्स जो है कंपाउंड उसको पहचानना है, ये इंपॉर्टेंट है। साथ साथ इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक ये भी है, ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन रिएक्शन, यानी एक रिएक्शन दे देगा और आपको पूछेगा कि आप इसमें बताओ किसका ऑक्सीडेशन हुआ है और किसका रिडक्शन हुआ है। तो इसको हम लोग प्रोडक्ट को देख के रिएक्टेंट का नाम लिखते हैं कि किसका ऑक्सीडेशन और किसका रिडक्शन हुआ है, ठीक है। तो जैसा देखिए सोडियम जो है ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके सोडियम ऑक्साइड बनाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो Na इनिशियल में रिएक्टेंट पे सिर्फ Na है और फाइनली Na ऑक्साइड बना लिया है, यानी सोडियम ऑक्साइड बना लिया है। तो ऑक्सीजन का एडिशन हुआ है तो NO जो है Na उस पर ऑक्सीजन ऐड हो गया, तो यानी Na का ऑक्सीडेशन हुआ है और ऑक्सीजन के पास O रिमूव हो गया है, यानी इधर O बचा ही नहीं है, तो ऑक्सीजन का रिडक्शन हो गया, गेट्स रिड्यूस। सिंपल सा बात है। क्वेश्चन को देखो अच्छे से समझो। देखो उसी तरह एक और क्वेश्चन है, CuO यानी कॉपर ऑक्साइड जब हाइड्रोजन से रिएक्ट करता है तो कॉपर अलग हो जाता है और वाटर फॉर्म हो जाता है, ठीक है। तो इसमें देखो Cu इनिशियल में C के साथ O अटैच्ड है और यहाँ पे प्रोडक्ट में O रिमूव हो गया, यानी कॉपर से ऑक्सीजन रिमूव हो गया, तो रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन को हम लोग क्या बोलते हैं, रिडक्शन। तो इसी के हिसाब से जो कॉपर ऑक्साइड जो है वो रिड्यूस हो गया है और जो कॉपर है वो रिड्यूस हो गया और कॉपर बना लिया, और वही जो जो हाइड्रोजन है उसमें देखो यहाँ प्रोडक्ट में ऑक्सीजन जुड़ गया, तो इसीलिए H2 का यानी हाइड्रोजन का ऑक्सी ऑक्सीडेशन हुआ है। तो आई होप आपको ये ऑक्सीडेशन रिडक्शन वाला क्वेश्चन भी अच्छे से समझ में आया होगा। तो चलिए हम लोग आगे चलते हैं। देन अब हम लोग इंटेक्स्ट क्वेश्चन फाइनली पूरा खत्म हो गया, अब यहाँ पे एक्सरसाइज क्वेश्चंस करेंगे। तो which of the statement about the reaction below are incorrect. तो ये एक, एक केमिकल इक्वेशन दिया है और इसको चार ऑप्शन दिए, इसमें बताता है, बताना है कि कौन कौन सा गलत है। तो क्यों गलत है उसको मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए और जो बी है वो दोनों गलत हैं और बाकी सी और डी सही है। अब कैसे गलत है कैसे सही है उसको देखो। तो लेड इज गेटिंग रिड्यूस, ठीक, तो यहाँ पीबी है, ठीक है, और यहाँ पर ओ है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये रिड्यूस हो गया, लेड फाइनली रिड्यूस हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर लेड रिड्यूस हुआ है, यही तो पकड़ने वाला बात था। क्या समझे आप, मेरा गलत है, आप लोग अच्छे से समझो, अच्छे से समझो, ठीक है। यहाँ देखो पीबीओ, यहाँ पर क्या लिखना चाहिए, lead oxide is getting reduce, ये सही स्टेटमेंट हुआ। हम लोग को प्रोडक्ट को देख के पहचानना है, सिर्फ सिर्फ पहचानना है कि किसका ऑक्सीडेशन किसका रिडक्शन हुआ है, लिखना वही है नाम जो रिएक्टेंट में है। तो आई होप आपको यहाँ पर बहुत अच्छा एक कॉन्सेप्ट मिला होगा, ठीक। उसी तरह देखो सी के साथ यहाँ कार्बन अकेले है रिएक्टेंट में, यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड बन गया हुआ है, CO2 बन गया हुआ है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर ऑक्सीडेशन हुआ है कार्बन का, क्योंकि ऑक्सीजन आके ऐड हो गया है, ठीक। तो सिर्फ कार्बन का ना भाई, कार्बन का ना ऑक्सीडेशन हुआ है, तो देखो कार्बन इज गेटिंग ऑक्साइड, तो ये ट्रू है। लेकिन यही बी वाले में देखो carbon dioxide is getting oxide, क्या हम लोग प्रोडक्ट को लिख के देख के लिखेंगे? नहीं, तो इसीलिए ये दो स्टेटमेंट गलत है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। आपको यहाँ पे बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट मिला है। जो ये इसके पीछे वाला जो ये क्वेश्चन था जहाँ पे हम लोग को ऑक्सीडेशन रिडक्शन पकड़ना था, और ये क्वेश्चन आई होप इसके बाद हमको नहीं लगता है कि एग्जाम में आपसे कोई क्वेश्चन गलत होने वाला है जो कि ऑक्सीडेशन और रिडक्शन से आएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे का क्वेश्चन देखते हैं। तो question number two, Fe Two O three react with Al form Al two O three और एफ ई, ठीक। Above the reaction example of, ये जो रिएक्शन है यहाँ पर देखो एफ ई जो है अल्युमिनियम को, मतलब कि यहाँ जो एफ ई ओ थ्री है अल्युमिनियम ज़्यादा रिएक्टिव है आयरन के मुकाबले, तो एफ ई को डिस्प्लेस करके यहाँ देखो डिस्प्लेसमेंट सिर्फ वन ही हुआ है, एफ ई को डिस्प्लेस कर दिया कौन, अल्युमिनियम, तो यहाँ पर सिर्फ एक ही डिस्प्लेसमेंट हुआ है, तो इसीलिए ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, यानी सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, इसको हम लोग अनदर नेम इसका भी होता है सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है। तो आई होप आपको ये भी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। ये आप लोग हड़बड़ी में डबल डिस्प्लेसमेंट भी मार सकते हो, तो इसीलिए यहाँ पर देखना कितने एटम जो है, मतलब कितने, कौन सा एलिमेंट दो नहीं ना डिस्प्लेस हो रहा है, तब दो देख के ऐसा क्वेश्चन सिली मिस्टेक हो जाता है। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। देना आगे का question, what happens when dilute hydrochloric acid is added to the iron fillings, tick the correct answer, ठीक, करेक्ट आंसर को हम लोग को टिक करना है। जब हम लोग डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड में जब हम लोग आयरन को डालेंगे तो क्या होगा, तो इसका तो पहले आप लोग केमिकल रिएक्शन माइंड में सोचो, यानी H C L plus F E, तो क्या होगा जब hydrogen gas and iron chloride are form, yes of course यही होगा, तो hydrogen gas and iron chloride is produce. इसका जिनको रिएक्शन देखना है वो यहाँ पर देख सकते हैं, मैं बैलेंस नहीं करूंगा। एच सी एल प्लस क्या है आयरन फीलिंग्स, यानी आयरन के टुकड़े, यानी जनरली वो क्या हुआ एफ ई, ठीक। ये रिएक्ट करके एरो यहाँ दे देता हूँ, क्या फरेंगे, ये एच रिप्लेस हो जाएगा क्योंकि आयरन ज़्यादा रिएक्टिव होता है, तो एफ सी एल हो गया, ठीक, देन क्या हो गया प्लस एच, ठीक है। तो आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो ये टू हो जाए, ठीक है, टू हो जाए, ठीक है। तो ये आपको अच्छे से आई होप यहाँ हो जाएगा आयरन क्लोराइड और देन हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगा। तो I hope option A is right और बाकी तीनों गलत हैं। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। ये मैंने केमिकल, सॉरी सॉरी वो गलती से वो पीछे हो गया, कोई बात नहीं है। मैंने ये केमिकल इक्वेशन आप ही के लिए लिख दिया जिसके वजह से आपको और आसानी हो रिएक्शंस को समझने का। तो आप यहाँ पर आप अच्छे से ये चीज़ समझ रहे हो कि इस चैप्टर में सिर्फ केमिकल इक्वेशन कैसे बैलेंस करना है, ऑक्सीडेशन रिडक्शन कैसे पहचानना है, यही सारा आपको एग्जाम में इनफैक्ट इस चैप्टर से कुछ क्वेश्चन नहीं आएगा, बेसिक आएगा, बैलेंस करो, रिडक्शन ऑक्सीडेशन बताओ, बस इस चैप्टर का वही इंपॉर्टेंट है। तो question number four, what is balance chemical equation, why should chemical equation should be balance. तो के बैलेंस केमिकल इक्वेशन क्या होता है, तो यानी कि प्रोडक्ट में जो एटम्स जितने पार्टिसिपेट हुए हैं उतने ही जो है रिएक्टेंट में होने चाहिए। यानी ओवरऑल ये कहो कि रिएक्टेंट में जो एफ ई टू है तो वो प्रोडक्ट बनाया एफ ई तो वो भी टू होना चाहिए। फॉर एग्जांपल अब मेरा रिएक्शन आप जज मत करने लगना मुझे, ठीक है। तो आई होप आपको इससे आपको समझ में आ, आया होगा, यानी जितना एटम रिएक्टेंट में रिएक्टेंट है उतना ही एटम उस एलिमेंट का फाइनली प्रोडक्ट में भी फॉर्म होना चाहिए। आखिर इसका नीड क्यों पड़ा, क्योंकि जैसा कि हम लोग जानते हैं law of conservation of mass, यानी मास जो है ना ही क्रिएट हो सकता है और ना ही डिस्ट्रॉय हो सकता है। तो इसी बात को मेंटेन करने के लिए ये ज़रूरी होता है कि इधर जो एलिमेंट है वो इक्वल होना चाहिए, तभी प्रोडक्ट का जो इक्वल होगा तो इक्वल होगा। तो I hope आपको ये अच्छे से समझ में आएगा। तो एक बार और इसको लाइन बाय लाइन देख लेते हैं। A reaction with which number of elements is equal than the both sides of chemical equation is equal to the is equal is called balance chemical reaction. जितने एलिमेंट रिएक्टेंट में पार्टिसिपेट किए हैं उतने ही उस एलिमेंट के एटम्स प्रोडक्ट में भी होने चाहिए, तो उसी केमिकल इक्वेशन को हम लोग बैलेंस केमिकल इक्वेशन बोलते हैं। और इस केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करने की नीड क्यों पड़ती है, क्योंकि ये law of conservation of mass follow करता है। According to this law the total mass of reactant is equal to the total mass of product. जैसा कि मैंने बताया था, जो रिएक्टेंट्स में जितने मास होने चाहिए रिएक्टेंट्स के, फाइनली उस रिएक्टेंट्स कंबाइन करके जब जो न्यू सब्सटेंस फॉर्म करेंगे प्रोडक्ट, उसमें भी उन सारे एलिमेंट के मास सेम होने चाहिए। तो इसी के लिए हम लोग को बैलेंसिंग करने की नीड पड़ेगी। तो ये क्या करना है, translate the following statements into the chemical equation and then balance them. तो ये आपको कुछ नहीं करना है, ये आप अपने से भी कर ले, कर सकते हो। ये इक्वेशन को पढ़ना है, देन उसका केमिकल इक्वेशन लिखना है और देन उसको बैलेंस भी करना है। तो चलिए एक मैं कर देता हूँ। तो hydrogen gas combines with nitrogen form ammonia. तो एच टू एन टू से रिएक्ट किया और एन एच थ्री बना लिया, ठीक है। तो ये अमोनिया हो गया। तो I hope आपको ये अच्छे से समझ में आएगा। मैंने सारे आंसर लिख दिए हैं, मैं ये ज़्यादा करूंगा तो ज़्यादा लेंथी होगा, ये आपके प्रैक्टिस के लिए मैं छोड़ रहा हूँ, एकदम ऑनेस्टी के साथ आप लोग ये सारे चीज़ का प्रैक्टिस करते रहना, ठीक है। तो इसी के साथ ये बच्चा क्या बोल रहा है, चलिए यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक। ये बच्चा क्या बोल रहा है कि अभी तक आप सोच ही रहे हो क्या इस वीडियो को लाइक नहीं किया, क्या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, क्या बेल बटन को सब्सक्राइब नहीं किया। इसके बाद मैं इलेक्ट्रिसिटी फिजिक्स का शुरू करने वाला हूं। अगर चाहते हो कि आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, मैं जब भी अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल बटन को दबा दीजिए। और जिनको ये lecture समझ में आ रहा होगा और वीडियो सॉल्यूशन समझ में आ रहा होगा वो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करें। और देन चलिए अब हमारा बारी है, इस बार हम लोग फन फैक्ट नहीं है क्विट को जानेंगे। तो imagination is more important than knowledge, Albert Einstein. जो अल्बर्ट आइंस्टीन थे उन्होंने क्या कहा था, जो इमेजिनेशन है, यानी कि हम लोग किसी भी चीज़ को जब इमेजिनेट करते हैं, इमेजिनेशन अपने माइंड के अंदर उसका एक इमेज क्रिएट करते हैं, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है नॉलेज के मुकाबले। यानी जो नॉलेज हम लोग गेन करते हैं उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है उस नॉलेज को अपने माइंड में इमेजिन करना, इमेजिनेशन से पिक्टोरियल फॉर्म में माइंड के अंदर ही उसको समझना। तो आई आई होप आपको ये क्विट अच्छा लगा हो। तो चलिए हम लोग आगे चलते हैं। Then question number six, balance the chemical following chemical equation, ठीक है। तो ये बैलेंस करना, ये भी आप कर लेना, आपके प्रैक्टिस के लिए मैं छोड़ रहा हूँ। और ये क्वेश्चन नंबर सेम, ये भी सेम है। अगर आपको सॉल्यूशन में प्रॉब्लम होगा तो यहाँ पे मैंने सॉल्यूशन भी दे दिया है, आप मुझसे पीडीएफ फॉर्म ले लेना और वहाँ पे आप इसको अच्छे से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन उसी तरह से हैं और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसको हम लोग देख लेते हैं। तो इसमें हम लोग को बताना है कि केमिकल जो रिएक्शन है वो कौन सा केमिकल रिएक्शन है। इक्वेशन तो लिखना ही है, बैलेंस तो करना ही है, साथ में बनाना बताना भी है कि वो कौन सा रिएक्शन है। तो चलिए इसको हम लोग देख लेते हैं। तो जैसा कि इस रिएक्शन में देखो, ये के बी आर है और बी ए आई टू है, ठीक है। तो ये फाइनली रिएक्ट हो रहे हैं। तो देखो दोनों जो रिएक्टेंट है आपस में इंटरचेंज हो रहे हैं, यानी ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, ठीक। यहाँ पर देखो Z N C O three finally decompose होकर Z N, Z N O यानी जिंक ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में ब्रेक हो रहा है, यानी एक रिएक्टेंट है और दो प्रोडक्ट बन रहे हैं, तो ये डिकम्पोजिशन रिएक्शन है। वैसे ही कि ये एग्जांपल देखो, यहाँ पे एच टू और सी एल टू है, ठीक है, यानी हाइड्रोजन और क्लोरीन है, और फाइनली ये कंबाइन करके रिएक्ट करके एक प्रोडक्ट, ओनली वन प्रोडक्ट बना रहे हैं जो कि एच सी एल है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। उसी तरह यहाँ पर देखो एम जी एस सी एल, यहाँ पे एम जी सी एल बना रहे, बन जा रहा है, ठीक। एम जी जो है एच से ज़्यादा रिएक्टिव है, तो इसीलिए एच को रिप्लेस करके एम जी सी एल बना ले रहा है, यानी मैग्नीशियम क्लोराइड बना ले रहा है, और हाइड्रोजन अलग हो जा रहा है। तो यहाँ पर देखो डबल डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है, सिर्फ एक डिस्प्लेस कर रहा है, एक एलिमेंट डिस्प्लेस हो रहा है, तो इसीलिए सिर्फ नॉर्मल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। तो what do you mean by exothermic and endothermic reaction, give example. तो आपको मैं ये अपने लैंग्वेज में समझा देता हूँ। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन ऐसा केमिकल रिएक्शन जिसमें हीट रिलीज हो, केमिकल रिएक्शन के दौरान हीट रिलीज हो, उसे हम लोग एक्सोथर्मिक केमिकल रिएक्शन बोलते हैं। और वैसा केमिकल रिएक्शन जिसमें हीट जो है एब्जॉर्ब हो, उसे हम लोग इंडोथर्मिक केमिकल रिएक्शन बोलते हैं। तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा एक्सोथर्मिक, यानी जिसमें हीट का रिलीज होता है, तो वो हो जाएंगे एवापोरेशन। एवापोरेशन होता है तो देखते हो हीट रिलीज हो जाता है बहुत अमाउंट में, और देन हम लोग क्या देखेंगे, इंडोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ हम लोग, सॉरी ये उल्टा ये एग्जाम्पल है, आप लोग इसको एक बार सही कर लेना, देन हम लोग चलिए आगे चलते हैं, ठीक है। तो why respiration is considered as endother exothermic reaction, sorry sorry आप बताओ कि जो रेस्पिरेशन है, जैसा कि हम लोगों ने लाइफ प्रोसेस में देखा था, ये एक्सोथर्मिक केमिकल रिएक्शन को इसको हम लोग कंसीडर कैसे, किस बेसिस पे कह सकते हैं कि जो ये रेस्पिरेशन है ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। तो देखो जैसा कि हम लोगों ने देखा था ग्लूकोज जो था उसको हम लोग ब्रेक करते थे ऑक्सीजन के प्रेजेंट में, तो फाइनली हम लोग को कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और एनर्जी मिलता था। यहाँ एनर्जी रिलीज हो रहा है, तो देखो यहाँ एक एनर्जी रिलीज हो रहा है केमिकल रिएक्शन के दौरान, तो इसीलिए केमिकल रिएक्शन जो रेस्पिरेशन है वो एक्सोथर्मिक केमिकल रिएक्शन होता है, ठीक है। तो why decomposition reaction is called opposite to the combination reaction, तो ये एकदम आसान सा क्वेश्चन है, तो इसको आप लोग देख लो। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन जो है वो अपोजिट होता है कॉम्बिनेशन के रिएक्शन रिएक्शन के, क्यों, कैसे? तो देखो डिकम्पोजिशन रिएक्शन में क्या होता है कि एक जो प्रोडक्ट है वो ब्रेक होते हैं दो या दो से अधिक प्रोडक्ट में, वही कॉम्बिनेशन रिएक्शन में दो या तीन प्रोडक्ट, दो या दो से अधिक प्रोडक्ट जो सॉरी रिएक्टेंट जो है, देखो एक बार और अच्छे से समझो, डिकम्पोजिशन रिएक्शन एक प्रोडक्ट ब्रेक होके केमिकल रिएक्शन करके दो या दो से अधिक सॉरी यार कंफ्यूज हो गए हम, कंफ्यूज नहीं हो गए सॉरी, वो मिस्टेक हो जा रहा है। देखो डिकम्पोजिशन रिएक्शन क्या होता है, ठीक, डिकम्पोजिशन रिएक्शन में एक एलिमेंट ए है, ठीक, ये केमिकल रिएक्शन करता है और बी और सी बनाता है, यानी दो या दो से ज़्यादा बनाता है, ठीक है, सी, ठीक। वही कॉम्बिनेशन जो रिएक्शन है, यहाँ रिएक्टेंट में जो है दो होंगे, ए और बी, और फाइनली कंबाइन करके सिर्फ एक ही बनाएंगे प्रोडक्ट, तो इसे हम लोग कॉम्बिनेशन रिएक्शन बोलते हैं। तो आपको ये दिख रहा होगा दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, तो I hope आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। तो then चलिए इसको हम लोग आगे चलते हैं। इसके एग्जाम्पल ये देख लो, ये क्या डिकम्पोजिशन रिएक्शन है, ये Z N C O three है, ब्रेक हो रहा है जिंक ऑक्साइड में और कार्बन डाइऑक्साइड में। वही यहाँ पर C S C O three देखो, ये ये भी एनर्जी है, ये भी ब्रेक हो रहा है, ये भी डिकम्पोजिशन रिएक्शन के एग्जाम्पल है, ठीक। आगे question number twelve, write the one equation each for the decomposition reaction in which energy is supplied in form of heat, light and electricity। तो जैसा कि हम लोग ने डिकम्पोजिशन रिएक्शन में देखा था, जो हीट जब हम किसी भी केमिकल रिएक्शन में जब रिएक्टेंट को जब हम लोग को केमिकल रिएक्शन होता है, जो जो केमिकल रिएक्शन डन हो डिकम्पोजिशन, वैसा केमिकल रिएक्शन जो हीट के प्रेजेंस में डन हो तो उसमें थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन, वही लाइट हो तो उसको हम लोग क्या बोलते थे, फोटो फोटो जो था फोटो डिकम्पोजिशन रिएक्शन, वही जो इलेक्ट्रिसिटी यानी इलेक्ट्रोलाइसिस को बोलते थे। ये तीनों का एग्जाम्पल देखना है, ठीक है। तो ये पहला देखो, ये हीट दिए C S C O three को हीट दिए तो ये कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में छूट गया। ये क्या है, थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन। वही ए जी सी एल, इसको हम लोग जब सनलाइट दिए तो ये क्या है, फोटो डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तो ये आप आपको इलेक्ट्रिसिटी दिए तो ये एच टू ओ है, यानी इलेक्ट्रोलाइसिस है। तो I hope आपको ये एग्जांपल्स अच्छे से समझ में आया होगा। Then हम लोग चलिए आगे के lecture देखते हैं। तो what is the difference between displacement and double displacement reaction, write the equation for this reaction, ठीक है। तो displacement reaction is more reactive element react react replace the less reactive element from a compound. जो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है उसमें जो मोर रिएक्टिव जो एलिमेंट होते हैं वो लेस रिएक्टिव एलिमेंट को उसके कंपाउंड से रिमूव कर देते हैं। वही डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, यहाँ पर टू एटम और group of atom which switches the place of new compound. ये जो होते हैं ये डबल डिस्प्लेसमेंट, इसमें जो एटम्स जो होते हैं ग्रुप, वो आपस में स्विच हो जाते हैं, एक दूसरे से स्विच कर लेते हैं, तो इसी को हम लोग डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन कहते हैं। तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में ये देखो Mg ज़्यादा रिएक्टिव है H से, तो H को रिप्लेस कर दिया और Mg आके Cl से जुड़ गया है, यानी मैग्नीशियम क्लोराइड बना लिया और हाइड्रोजन अलग गया। यही डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में देखो तो KBr है, ये देखो के और बी दोनों अलग अलग हो गए हैं, और बी ए और आई टू ये दोनों अलग अलग हो गए हैं, और ये देखो के आई के साथ डिस्प्लेस होके बन गया, और बी ए जो है ये बी आर के साथ डिस्प्लेस होके बी आर टू बना लिया, बी ए बी आर टू। तो देखो यहाँ पर डबल डिस्प्लेसमेंट, दोनों आपस में ब्रेक हुए और दोनों एक दूसरे को रिप्लेस कर दिए हैं, तो इसको हम लोग डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बोलते हैं। Then हम लोग आगे चलते हैं। In a refining of silver the recovery of silver from silver nitrate solution evolve the displacement by copper metal, write down the chemical equation. तो ये इसका केमिकल रिएक्शन लिखना है, जब सिल्वर के जब रिकवरी में हम लोग सिल्वर का जब रिकवरी करते हैं, रिफाइनिंग करते हैं, उसमें कौन सा केमिकल रिएक्शन होता है। तो केमिकल रिएक्शन होता है A G N O थ्री जो है एक्वस होता है, उसको जब कॉपर है जो रिएक्ट करके बनाता है C U N O three two का एक्वस और टू ए जी। तो यहाँ पे हम लोग को फाइनली जो कॉपर है ये सॉरी सॉरी जो ये अल्युमिनियम है, ठीक है, ये ए जी जो है फाइनली हम लोग का जो सिल्वर है, सॉरी मैंने अल्युमिनियम बोल दिया, लेकिन वो, वो फाइनली ये प्योर फॉर्म है, यानी कि वैसा केमिकल इक्वेशन बेसिकली क्या कर रहा था कि हम लोग को वैसा केमिकल रिएक्शन लिखो जिसको हम लोग यूज करते हैं रिफाइनिंग में। कॉपर जब देखो जैसे कि एक सॉल्यूशन है जिसमें बहुत सारा एलिमेंट्स मिक्स हैं, तो ऐसा हम लोग को रिएक्शन बताना था जिसमें हम लोग कॉपर को अलग कर दें सिल्वर से और फाइनली प्योर सिल्वर ऑब्टेन कर दें, तो वो ये केमिकल एक रिएक्शन है जिसमें हम लोग जो है सिल्वर है यानी कि एज उसको हम लोग प्योर फॉर्म में रिफाइन करते हैं। तो what do you mean by precipitation reaction, giving explain by giving example. तो प्रेसिपिटेशन रिएक्शन क्या होता है, तो वैसा केमिकल रिएक्शन जिसमें इनसॉल्युबल सॉलिड जो है वो केमिकल रिएक्शन के दौरान फॉर्म हो जाए, तो उसको हम लोग बोलते हैं प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। तो देखो N A two C O three ये जो आपस में रिएक्ट करते हैं C S C L two के साथ, दोनों जब रिएक्ट करते हैं तो C S C O three बनाते हैं जो कि सॉलिड होता है और यही प्रेसिपिटेट होता है, और जो एन ए सी एल होता है ये सॉल्यूशन में डिजॉल्वेबल होता है, लेकिन सी एस सी ओ थ्री ये डिजॉल्वेबल नहीं होता है, तो यही प्रेसिपिटेट होता है। तो in this reaction calcium carbonate is obtain as a precipitate, जो ये कैल्शियम कार्बोनेट है ये प्रेसिपिटेट होता है, hence this reaction is called precipitation reaction. तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। तो explain the following terms of gain और loss of oxygen with two example of each. जो ऑक्सीडेशन है और रिडक्शन है उसको डिफाइन करना है। एग्जाम्पल तो हम लोगों ने बहुत देखा है, तो इसको मैं जल्दी से समझा देता हूँ। तो ऑक्सीडेशन किसे बोलते हैं, तो वैसा केमिकल रिएक्शन जिसमें गेन हो ऑक्सीजन का और लॉस हो हाइड्रोजन का, उसे हम लोग ऑक्सीडेशन बोलते हैं। जैसा कि यहाँ देखो एम जी है, यहाँ ऑक्सीजन ऐड होकर एम जी हो यानी कि मैग्नीशियम ऑक्साइड हो गया, तो यहाँ पर देखो मैग्नीशियम जो है ऑक्सीडाइज, ऑक्सीडाइज होकर क्या बनाता है, मैग्नीशियम ऑक्सीडाइज। तो ये हो गया ऑक्सीडेशन रिएक्शन। और रिडक्शन क्या होता है, तो रिडक्शन में देखो reduction reaction it is a chemical reaction in which loss of oxygen, यानी कि ऑक्सीजन रिमूव हो जाए और हाइड्रोजन गेन हो जाए, तो वैसे केमिकल रिएक्शन को हम लोग रिडक्शन रिएक्शन बोलते हैं। जैसे यहाँ देखो C U O copper oxide plus H two यानी हाइड्रोजन रिएक्ट करता है तो सी यू अलग हो जाता है और हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन जुड़ के वाटर का फॉर्मेशन कर लेता है। तो यहाँ पर देखो कॉपर जो है ये कॉपर ऑक्साइड जो है ये रिड्यूस हो जाता है और कॉपर बन जाता है। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। तो चलिए आगे के क्वेश्चंस को हम लोग देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन, ये देखो ये भी असर्शन रीजन टाइप क्वेश्चन है, इसको हम लोग देखते हैं। तो a shiny brown colour element X, एक shiny brown colour element X है, ठीक है। इसको जब हम लोग हीट करते हैं और एयर के जो जब हम लोग हीट करते हैं तो ये ब्लैक हो जाता है, यानी एयर के कांटेक्ट में जब हम लोग इसको हीट करते हैं यानी हीट देते हैं तो ये ब्लैक कलर में हो जाता है, यानी ये ब्राउन में रहता है इनिशियल, और जब हम लोग हीट देते हैं इसको एयर के कांटेक्ट में तो ये ब्राउन हो जाता है, ठीक है, तो सॉरी ब्राउन से ब्लैक हो जाता है। Name the element X and black colour of the compound. पहले तो ये एलिमेंट एक्स का नाम लिखना है और इसका कंपाउंड का जो है फॉर्म हो रहा है ब्लैक कलर कंपाउंड, उसको हम लोग को लिखना है। तो देखो ये एक्स जो है ब्राउन, शाइनी ब्राउन कलर, ये कॉपर होता है जो कि शाइनी ब्राउन कलर में होता है, ठीक। जब इसको हम लोग एटमॉस्फेयर के ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जब हम लोग इसको हीट करते हैं तो ये ब्लैक हो जाता है। क्यों ब्लैक हो जाता है? क्योंकि इस कॉपर के ऊपर एक ऑक्साइड का लेयर बन जाता है जो कि वो ऑक्सीजन से रिएक्ट करके बना लेता है, तो इसीलिए ब्लैक इन कलर हो जाता है। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। तो 18 number question, why do we apply paint on iron articles? तो आयरन आर्टिकल्स में हम लोग पेंट का क्यों यूज करते हैं, उसको हम लोग पेंट क्यों करते हैं? क्यों? क्योंकि वो एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट मॉइस्चर और ऑक्सीजन से रिएक्ट करके उसके ऊपर वो ऑक्साइड का लेयर बना लेता है, यानी रस्टिंग हो जाता है। तो इसी रस्टिंग को प्रिवेंट करने के लिए हम लोग पेंट का अप्लाई करते हैं आयरन आर्टिकल्स पे। Question number 19, oil and fat containing food items are flushed with nitrogen, why? जो ऑयल वाले और जो फूड वाले प्रोडक्ट होते हैं वो जो हम लोग के पास पैक करते हैं उसमें नाइट्रोजन गैस भरते हैं। क्यों? क्योंकि जब नाइट्रोजन गैस हम लोग भर देते हैं तो ये एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, ये ऑक्सीजन, ऑक्सीजन नहीं उसके अंदर रहने देता है, जिसके वजह से जो ऑयल होते हैं वो ऑक्सीजन से रिएक्ट नहीं करते हैं और वो फूड और वो ऑयल जो होता है वो ज़्यादा दिन तक रह जाता है। तो एग्जाम में इससे क्वेश्चन भी आ सकता है कि एंटीऑक्सीडेंट का नेम बताओ, तो नाइट्रोजन होता है वो हम लोग जो चिप्स वगैरह खाते हैं उसमें भी ये फील करके आता है, जिसकी वजह से उसका लाइफ बढ़ जाता है, जल्दी डिस्ट्रॉय नहीं होता है। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। तो चलिए आगे हम लोग लास्ट क्वेश्चन 20 देखते हैं। Explain the following terms with one example of each, corrosion and rancidity. तो कॉरिजन क्या होता है? Corrosion is defined as a process where material usually metals deteriorate result is a chemical reaction in air. देखो कॉरिजन क्या होता है, जब वो मेटल, मेटल जो होते हैं जब हम लोग उनको एटमॉस्फेयर में रख देते हैं तो वो एटमॉस्फेयर के मॉइस्चर और ऑक्सीजन से रिएक्ट करके वो रस्ट का फॉर्मेशन कर लेते हैं। तो बेसिकली इसी को कॉरिजन बोलते हैं। और जो ये रेंसिडिटी होता है ये ऑक्सीडेशन होता है, इसमें फैट और ऑयल का, फैट और ऑयल जो है ऑक्सीजन से रिएक्ट करके उस फ्रूट फूड को जो फैट और ऑयल जो है वो ख़राब हो जाते हैं और फाउल स्मेल देने लगते हैं और उसका टेस्ट जो होता है और स्मेल जो होता है बहुत बुरा होता है और वो ख़राब होता है। तो बेसिकली यहाँ पे दो चीज़ें हैं, कॉरिजन में मेटल का होता है और रेंसिडिटी फैट और ऑयल का यानी हम लोग का फूड का होता है। तो आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। तो इसी के साथ थैंक यू, पूरा lecture खत्म होता है। हम लोगों ने NCERT के हर एक लाइन को पढ़ लिया, एक्सपेरिमेंट को पढ़ लिया, इंटेक्स्ट क्वेश्चन को पढ़ लिया, एक्सरसाइज सॉल्यूशन को पढ़ लिया। तो NCERT का केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, उसका कोई NCERT का ऐसा लाइन नहीं है जो बाकी रहा। तो इसी के साथ बहुत बहुत थैंक यू पूरा lecture देखने के लिए। तो नेक्स्ट lecture में हम लोग इलेक्ट्रिसिटी शुरू करने वाले हैं, तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को जरूर दबा लीजिए कि जैसे ही मैं इलेक्ट्रिसिटी का lecture डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करें और इसको नीडी पीपल तक जरूर पहुंचाएं। तो चलिए इसी के साथ मिलते हैं इलेक्ट्रिसिटी के lecture में। Bye bye, see you soon.